हमारे देश के पतन का एक मुख्य कारण हम लोगों में एक साथ मिलजुल करके रहने की और कार्य करने की क्षमता का अभाव है, जिसके मूल में एक बहुत बड़ा वायरस है ईर्ष्या नाम का। और यही ईर्ष्या रूपी वायरस आया हमारे ही देशवासी के मन में। स्वामी विवेकानंद जी ने जब पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन में, वर्ल्ड पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन्स में जो अपना ऐतिहासिक भाषण दिया और बहुत सारे भाषण दिए, वे बहुत सुप्रसिद्ध हो गए। जैसा कि हमने बताया, गलियों में उनके पोस्टर लग गए, समाचार पत्रों में बड़े-बड़े फ्रंट पेज में उनके फ़ोटो लाए, बहुत ही प्रख्यात हो गए अत्यंत अल्प समय में। और इसकी एक असर यह हुई कि उनके साथ जो आए थे और भी भारत के प्रतिनिधि, उनमें से एक थे श्री Pratap Chandra Mazumdar, जो कि Brahmo Samaj के नेता के रूप में आए थे। ये भी बहुत अच्छे प्रख्यात वक्ता थे, काफ़ी सुप्रसिद्ध वक्ता थे, दस साल से अमेरिका आ रहे थे, बहुत उनकी फॉलोइंग थी, पर ये पूरा फीका हो गया। अभी इस बार स्वामी विवेकानंद के कारण मानो पूरा का पूरा एक छाया आ गई उनकी उस प्रख्याति पर। उनको बहुत बुरा लगा। मैं दस साल से यहाँ पर हूँ और उन्होंने तो जब श्री रामकृष्ण देव के पास गए थे, बहुत अच्छा उन्होंने आर्टिकल भी लिखा है श्री रामकृष्ण देव पर, और फादर कुक को लेके भी गए थे एक बार स्वामी श्री रामकृष्ण के पास। उस समय उन्होंने देखा था नरेंद्र कॉलेज का विद्यार्थी, तो वो कैसे पचा पाते, कल का विद्यार्थी, कल का छोकरा आज इतना प्रसिद्ध हो गया तीस साल की उम्र में, और मैं यहाँ दस साल से अमेरिका में प्रसिद्ध हूँ, अभी मुझे कोई समझ, मुझे कोई देखता ही नहीं मेरी तरफ। तो बहुत ईर्ष्या हो गई। और फिर इधर क्रिश्चियन मिशनरी ये भी बहुत उनसे खफा थे। उसमें से कुछ क्रिश्चियन मिशनरीज उनके मित्र बन गए, विशेष करके यूनिटेरियन चर्च वाले, कैथोलिक जो थे, विथ कैथोलिक जिनकी भावना थी और कैथोलिक चर्च के थे जो, पर विशेष करके प्रोटेस्टेंट चर्च वगैरह जो थे, जो बहुत ही ऑर्थोडॉक्स थे, प्रेस्बिटेरियन चर्च, प्रोटेस्टेंट चर्च, ये जो ऑर्थोडॉक्स थे, इनको बहुत ही बुरा लगा, बहुत ही बुरा लगा। और अभी जो एक छः volumes में किताब आई है, आपने पढ़ी होगी, New Discoveries, Swami Vivekananda in the West, New Discoveries by Marie Louise Burke, जिनका ये मेरी लुई बर्क के 6 volumes हैं। उन्होंने 50 साल तक रिसर्च की, 50 साल तक। उसके बाद में ये 6 वॉल्यूम लिखे हैं, उसमें कई नई नई बातें उन्होंने दी हैं, इसलिए उनको विवेकानंद अवार्ड भी मिला बाद में। Sister Gargi के नाम से बाद में उनको नवाजा गया। ये Sister Gargi ने, मेरी लुई बर्क ने वो रिसर्च करके देखा कि यह जो christian missionaries जो यहाँ पर भारत में आकर के प्रचार करते थे, वो यहाँ के ईशा मिशनरी को भेजने के लिए बहुत खर्चा होता था। नेचुरली इतने सारे मिशनरी को वहाँ भेजेंगे, उनको सैलरी देनी पड़ेगी, उनके लिए सब व्यवस्था करनी पड़ेगी। ये सब वो इकट्ठा करते थे फंड अमेरिका से। और अमेरिका में जैसे मैंने पहले दिन बताया था कुछ दिनों पहले कि किस प्रकार से वहाँ की पुस्तकों में यह कहा जाता था कि अरे वहाँ पर तो धर्म नाम की वस्तु नहीं है, वहाँ की नरियाँ नारियाँ बहुत क्रूर है। ये सब चित्रों के माध्यम से करके send the Bible there, send the Bible there, इस प्रकार से फंड इकट्ठा करते थे। और जब स्वामी विवेकानंद जी ने वहाँ भारत के बारे में कहा, भारतीय आध्यात्मिक संस्कृति के बारे में कहा कि इतनी पुरानी संस्कृति है, आज भी वहाँ पर धर्म कितना उच्च अवस्था में है, वहाँ का वेदांत, वहाँ की वेदांत फिलोसफी कितनी उच्च है, और ये जितनी बातें हैं सब मनगढ़ंत है, काल्पनिक है, ये सब उसने कहा। उसके बाद में न्यूयॉर्क हेराल्ड ने कहा कि undoubtedly the greatest figure in the parliament of religions is Swami Vivekananda. After listening to him, we feel how foolish on our part to send missionaries to India. Their religion is so great, whether we should invite missionaries from India. उल्टा हो गया, बोले हमको वहाँ से मिशनरी लाना चाहिए, हम लोग मिशनरी भेज रहे हैं। इसकी क्या असर हुई? सब लोग बोले अरे हम लोग को तो, हम लोग तो इस समय हम लोग तो गलत काम कर रहे थे, ये फंड दे रहे थे वहाँ पर प्रचार करने के लिए, वहाँ से प्रचार हमको यहाँ, उनका धर्म तो इतना माने, यहाँ प्रचार करने के लिए वहाँ से मिशनरी को लाना चाहिए। सारा चित्र पलट गया। और मेरी लुई बर्क ने रिसर्च करके देखा कि ये जो क्रिश्चियन मिशनरियों की जो इनकम है, that drop by one million dollar in one year. एक साल में एक मिलियन डॉलर उनकी इनकम कम हो गई।
तो उनको उससे तो उनको तो नेचुरली बहुत दुख होना का स्वाभाविक है। और जैसा डॉक्टर हेनरी बेरोज ने बहुत प्रशंसा की Swami Vivekananda की, पर एक ही बात उसमें छोटी सी लिखी कि अंतिम जो उनका प्रवचन था वो सब लोगों ने अच्छी तरह नहीं लिया, मतलब वो शायद उसमें वो भी शामिल थे जिसमें स्वामी जी ने कहा कि यदि कोई ऐसा समझता है कि केवल मेरा ही धर्म बचा रहेगा, बाकी सब धर्म नष्ट हो जाएंगे, और मैं क्या ये चाहता हूँ कि हिंदू क्रिश्चियन बने, गॉड फॉरबिड, मैं चाहता हूँ क्रिश्चियन हिंदू बने, गॉड फॉरबिड, ये बात बिल्कुल पसंद नहीं। अरे वो तो चाहते ही थे कि सारे सभी राष्ट्रों को, सभी लोगों को क्रिश्चियन बनाएंगे, ये तो उनका मुख्य उद्देश्य था, मुख्य उद्देश्य पर ही कुठाराघात कर दिया। और इतना कड़ा शब्द स्वामी जी कहते हैं, यदि कोई ऐसा समझता है in the face of this evidence कि प्रत्येक धर्म में महानतम नेता, महानतम संतों को जन्म दिया है, in the face of this evidence, इतना होते हुए भी, ये प्रमाण होते हुए भी, if anybody thinks of the survival of his own religion and the destruction of others, कोई ऐसा सोचता है कि मेरा ही धर्म बना रहेगा, बाकी सब जितने धर्म है ये सब नष्ट हो जाएंगे पृथ्वी पर से, तो I pity him from the bottom of my heart. Swami ji ने कहा था अपनी अंतिम अधिवेशन, मेरे को उसके प्रति दया आती है, क्योंकि ये कभी होने वाला नहीं है कि जितने धर्म हैं, जितने पंथ हैं, सभी एक ही परम सत्य के ले जाने वाले हैं, सभी उसी एक ईश्वर से आए हैं। तो ये बात तो डाइजेस्ट करने लायक थी ही नहीं। तो इसके बाद में Pratap Chandra Mazumdar और ये ईसाई मिशनरी, जो कि मैंने जैसे कहा Swami Vivekananda के वहाँ इतने सारे ईसाई फ्रेंड हुए, इनफैक्ट इतने साल वहाँ पर रहे, अधिकांश ये जब ईसाई लोग ही ने उन्होंने को मदद की, नहीं सब तो ईसाई ही थे, क्रिश्चियन लोगों ने बहुत मदद की, कितने क्रिश्चियन लोग उनके शिष्य हो गए, शिष्य शिष्याएं हो गई, कितने लोग उनको बहुत मदद की, इवन क्रिश्चियन मिशनरी लोगों ने भी बहुत मदद की उनको और उनके फ्रेंड बन गए। केवल कुछ ऑर्थोडॉक्स जो क्रिश्चियन मिशनरी थी उनको बुरा लगा, उन्होंने अब कैंपेन शुरू कर दिया दुष्प्रचार का, और उसमें हाथ किसने दिया? Pratap Chandra Mazumdar. Pratap Chandra Mazumdar उनको बताया, अरे ये लड़का यहाँ पर अभी इतना बात कर रहा है, उसका कोई लोकस स्टैंड ही नहीं है, ये धूर्त है, धोखेबाज है, कोई संस्था ने उसको भेजा नहीं है, वो सेल्फ मेड है, सेल्फ प्रोक्लेम्ड गुरु हो गया है, यहाँ पर आकर के अपने ब-, गिरुआ ले लिया है और ये सब आप लोगों को सब धोखा उल्लू, उल्लू बना रहा है। ऐसी सब गलत गलत बातें उसने बता दी और ये सब समाचार पत्रों में छपा। और यहाँ तक कि बाद में उसको उसके बहुत सारे इंटरव्यू छपाए गए और Pratap Chandra Mazumdar ने भारत के समाचार पत्रों में ये छापा कि ये जो Swami Vivekananda वहाँ पर गए हैं वो बहुत ही खराब जीवन बिता रहे हैं, लंपट जीवन बिता रहे हैं, पापपूर्ण जीवन बिता रहे हैं, चरित्र उनका भ्रष्ट हो गया है।
ऐसी सब बातें वहाँ पर कर दी। और यहाँ पर, यहाँ अमेरिकन समाचार पत्रों में इस प्रकार से उनके संबंध उनके संबंध में बहुत सारी ऐसी गलत गलत धारणाएँ बता दी गई। यहाँ तक कि जो जो कभी कभी ऐसा भी होता था कि स्वामी विवेकानंद को बुलाते थे निमंत्रण पर भोजन के लिए, वो लोग बोलते थे किसको आपने निमंत्रण के लिए आपने बुलाया है? क्या आपके घर में लड़कियाँ नहीं हैं? अरे स्त्रियाँ नहीं हैं? अरे वो तो लंपट है, किसको आपने बुलाया है? और ये लोग अपना घर बंद करके चले जाते थे। स्वामी जी गए, देखा ताला है। ऐसा भी बहुत बार हुआ है। तो अकेले हाथों वहाँ पर भारतीय संस्कृति की रक्षा के लिए स्वामी जी ने जो काम किया है, एक योद्धा के समान, ये अपने आप में एक बहुत लंबी कहानी है। अत्यंत संक्षेप में इसलिए कह रहे हैं कि आजकल के हमारे युवक लोग सफलता चाहते हैं विदाउट एनी स्ट्रगल। तो स्वामी विवेकानंद जी ने जो कहा था, struggle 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 is life, उनके स्वयं के जीवन में देखिए, शुरू से हम देखते आ रहे कितना संघर्ष किया, संघर्ष करते करते यहाँ तक आए। हम केवल एक यही एस्पेक्ट अभी ले रहे हैं स्वामी जी का, कितना संघर्ष उन्होंने अपने जीवन में किया और किस प्रकार से उन्होंने ये संघर्ष झेला है, इसकी बात हम लोग कर रहे थे। तो इसलिए उनको जो टाइटल दिया गया, he was a warrior monk, वो ठीक ही दिया गया। अकेले हाथ उन्होंने युद्ध किया है भारतीय संस्कृति की ओर से, भारतीय आध्यात्मिकता की ओर से। आज तो हिंदू धर्म की रक्षा करने के लिए बहुत लोग आ गए, उस समय तो हिंदू धर्म के लोग तो वहाँ पर भेजने को तैयार नहीं थे पार्लियामेंट ऑफ रिलीजन में प्रतिनिधि। स्वामी जी खुद से गए रिस्क लेकर के, और पैसा भी नहीं था, पैसा भी कैसे कलेक्ट करके गए, फिर भी वहाँ पर हमारे ही भारत के लोगों ने, और Ramabai circle भी उसमें जुड़ गई। Ramabai circle ये भी हमारे भारत से गई थी, सोराब जी, वो पहले पारसी थी, वो बाद में क्रिश्चियन बनी, उसने Ramabai circle के माध्यम से बहुत सारा प्रचार किया और वो भी यही प्रचार करती थी, वहाँ की नारियों की दशा बहुत ख़राब है, और झूठ मूठ की सब बात बोल करके वहाँ से फंड इकट्ठा करती थी। और जब स्वामी जी ने बताया वहाँ की हमारी परिवार, वहाँ के परिवार हमारे ऐसे हैं, बोले मैं जहाँ जन्म लिया हूँ, मैं एक परिवार में जन्म लिया हूँ, मेरी माता ने कितनी रातों तक वो प्रार्थना की और उपवास किए, तपस्या की, तब मैं पैदा हुआ हूँ। और हमारे भारत में संतान उत्पत्ति के पहले लोग प्रार्थना करते हैं, उपवास व्रत करते हैं, ये हम, तब ये संतान होती है। इस प्रकार से जो उन्होंने जो सच बात थी बता दी स्वामी जी ने भारत की, तब इन लोग तो आश्चर्यचकित हो गए। ऐसे महान देश के बारे में हम लोग को ऐसी ऐसी वस्तुएं बताई जाती थी। ये पहली बार स्वामी जी ने विदेश में जा कर के भारत का और सनातन धर्म का झंडा ऊंचा किया, वो विश्व विजय प्राप्त किया अकेले हाथों। He was a warrior monk, अकेले हाथों उन्होंने युद्ध किया है। तो जब वहाँ पर पार्लियामेंट रिलीजन में Dr. Annie Besant ने जब उनको देखा तो उनका जो इम्प्रेशन था उसके बारे में जो लिखती हैं, A striking figure clad in yellow and orange, shining like the sun of India in the midst of the heavy atmosphere of Chicago, a lion head, piercing eyes, mobile lips, movements swift and abrupt. Such was my first impression of Swami Vivekananda as I met him in one of the rooms set apart for the use of the delegates to the Parliament of Religions. Monks, they called him not unwarrantably man of religion monk, they called him not unwarrantably, warrior monk was he, warrior monk. And the first impression was of the warrior rather than of the monk. <laughs> Warrior monk was he, and the first impression was the warrior rather than that of the monk, for he was off the platform and his figure was instinct with pride of country, pride of race, the representative of the oldest of living religions, surrounded by curious gazers of nearly the youngest and by no means inclined to give step, as though the holy faith embodied was in aught inferior to the noblest there. India was not to be shamed before the hurrying arrogant West by this her envoy and her son. बहुत ही सुंदर वह दिया है। और फिर कुछ लोगों ने कहा, that that man a heathen and we send missionaries to his people, it would be more fitting that they should send missionaries to us. इस प्रकार से स्वामी जी ने सारा चित्र पलटा दिया। और फिर एक कॉरेस्पॉन्डेंस ने, एक कॉरेस्पॉन्डेंट ने 12 अप्रैल अठारह सौ चौरानवे को मिरर को लिखा, I am extremely sorry to see that the unprecedented success of Swami Vivekananda has created a strong jealousy and heart burning among the Christians and the Brahmos who are trying their best to damage his reputation. They have commenced regular warfare in writing and speaking against the Swami in his absence, but they are fighting a losing battle. Swami Vivekananda is a mighty power now. His culture, his eloquence, and his fascinating personality have given to the world a new idea of Hindu religion. तो कहते हैं कि ये स्वामी विवेकानंद के बारे में इतनी सारी मिथ्या मिथ्या प्रचार हो रहा है, पर स्वामी विवेकानंद इस कदर यहाँ पर अभी सुप्रसिद्ध हो गए, सुविख्यात हो गए हैं, तो उनको कुछ होने वाला नहीं है। और स्वामी जी के साथ तो स्वामी जी ने खुद ने कहा था, the power behind me is not Vivekananda, the power behind me is the God divine, भगवान मेरे साथ है। ये कॉन्फिडेंस के साथ उन्होंने ये सब जितना था, ये स्ट्रगल, ये संघर्ष, ये युद्ध अकेले हाथों उन्होंने किया। और बाद में असली <laughs> असली युद्ध शुरू हुआ ये डिट्रॉइट में। डिट्रॉइट में वाज द क्लाइमैक्स. यहाँ पर पार्लियामेंट रिलीजन में तो इतना था कि पार्लियामेंट रिलीजन का एक अपनी एक गरिमा थी, इसलिए वहाँ पर क्रिश्चियन मिशनरी लोग ज़्यादा नहीं कर सकते थे और समाचार पत्रों में भी अधिक नहीं दे सकते थे। बट डिट्रॉइट में जब स्वामी जी गए, उनके बहुत सारे लेक्चर्स हुए यूनिटेरियन चर्च में वगैरह में, उसमें उनके ऊपर पूरा का पूरा आक्रमण, सीधा आक्रमण हुआ और स्वामी जी ने भी जो सच था वो बता दिया, वो डरे नहीं और काफ़ी उनको झेलना पड़ा, उसके कारण काफ़ी दुख झेलना पड़ा। यहाँ तक कि जो उनके परम मित्र थे, परम मित्र, वो भी धीरे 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 करके इनके ऊपर शंका करने लग गए। जब इतना सारा अटैक हुआ तो ये अपने आप में बड़ी करुण कहानी है। और स्वामी जी ने बाद में, पहले तो उन्होंने इसके ऊपर ध्यान ही नहीं दिया, पर देखा कि उनके परम मित्र जो जिन्होंने उनको परिचय पत्र दिया था, ये लोग भी धीरे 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 उनके मन में भी शंका का कीड़ा आ रहा है। तब सोचा कि नहीं, it becomes my duty to remove that suspicion. और इसलिए फिर उन्होंने तुरंत पत्र लिखे आला सिंगा पेरुमल को कि तुम लोग जल्दी से मद्रास में एक सभा का आयोजन करो और एक आयोजन करके उसमें रेजोल्यूशन करो कि हमने यहाँ से स्वामी विवेकानंद जो गए हैं वो चीट नहीं है, वो धोखेबाज नहीं है, और उन्होंने जो कुछ भी वहाँ से सफलता प्राप्त की वो देश के, हम लोग के देश के प्रतिनिधि के रूप में प्राप्त की है, खुद के व्यक्तिगत रूप से नहीं की है। ऐसा करके वहाँ पर कहा, कलकत्ता पर अपने गुरु भाइयों को कहा कि ऐसी सभा करके एक रेजोल्यूशन जल्दी से भेजो। यहाँ की जो चेयरमैन है पार्लियामेंट रिलीजन कमेटी के जो चेयरमैन जॉन हेनरी बैरोस को भेजो और उनको ये भी कहो कि बाद में इसको समाचार पत्र में भी छापे। फिर उन्होंने पत्र दिया एक जो उनके बहुत सहृदयी थे, दीवान, जूनागढ़ के दीवान हरिदास विहारीदास देसाई, उनको भी पत्र दिया कि इस प्रकार से आ, मेरे बारे में गलत फहमियाँ पढ़ यहाँ पर फैलाई जा रही है, तो यदि आप एक अच्छा पत्र लिखें जॉन जो हमारे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर जॉन हेनरी राइट के ऊपर, क्योंकि उन्होंने मुझे परिचय पत्र दिया था, तो उनको आप लिखिए कि मैं चिट नहीं हूँ, क्योंकि उनको भी कुछ लोगों ने बताया कि I am a cheat, मैं एक धोखेबाज हूँ, धूर्त हूँ, तो आप उनको भी पत्र लिखिए। और ऐसा उन्होंने हरिदास विहारी देसाई को कहा।
ओनली करुणता यह है कि उस समय कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी बिल्कुल नहीं थी। एक पत्र को आने में एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा लगता था और उसके कारण बहुत डैमेज हो गया। ये पत्र स्वामी जी ने लिखा, उसको एक महीना पहुँचते हुआ, फिर वहाँ से इन लोगों ने पत्र लिखा, उसमें एक डेढ़ घंटा महीना हुआ। तब तक में तो इतना डैमेज हो गया, इतना स्वामी जी के ऊपर में आक्रमण हुए कि जिसकी कोई हम सीमा नहीं कह सकते। बहुत आक्रमण हुआ और कई ऐसी खराब परिस्थितियों से स्वामी जी को गुजरना पड़ा। कोई प्रोटेक्शन उनके पास नहीं था। Not a single person who will vouchsafe कि he is not a cheat, कोई नहीं। जितने उनके परम मित्र धीरे धीरे करके सबने उनको छोड़ना शुरू कर दिया, सबने छोड़ना शुरू कर दिया, धीरे धीरे अकेले होते जा रहे थे। ये एक बहुत करुण स्थिति। और वो जो पत्र आने में, पत्र उन्होंने तुरंत आला सिंह पेरुमल को जैसे पत्र लगा उसने काम शुरू किया। पर उसने क्या किया, केवल एक जगह नहीं, राजा रामनाथ के माध्यम से इनको जैसे जैसे स्वामी जी ने कहा था, बुलाने में टाइम तो लगता है, फिर आम सभा करनी है, चीफ गेस्ट बनाना पड़ेगा, ये सब जितना जल्दी से हो सकता है उन्होंने सभा की और चार या पांच सभा की आला सिंह पेरुमल ने। वो बाद में वो रेजोल्यूशन उन्होंने भेजा, इधर कलकत्ता से भी रेजोल्यूशन आया, पर ये सब आते आते बहुत बड़ा मेजर डैमेज हो गया था। फिर भी स्वामी विवेकानंद का एकमात्र जो संबल था वो था श्री रामकृष्ण देव। किस प्रकार से श्री रामकृष्ण देव ने उनको बचाया इस महान संघर्ष में और इस महान युद्ध में जो अकेले वो लड़ रहे थे, कितनी उन पर आफत आई और उन सब आफतों में से किस प्रकार से श्री रामकृष्ण देव ने उनको बचाया, उसकी कहानी हम लोग कल करेंगे। आज यहाँ समाप्त करें। ओ।